अच्छी बीविया ना ही शॉपिंग के लिए बोलती है, ना ही घूमने के लिए बोलती है, ना ही तंग करती है, ना ही शब करती है, ना ही हर बात पे कॉल करती है और ना ही इस दुनिया में पाई जाती है हिंदी हमारी मात्र भाषा है इसे पित्र भाषा क्यों नहीं कहते क्यूंकि माता जी ने पिता जी को कभी बोलने का मोका ही ने दिया का सूरज की भी बीबी होती कम से कम उसे थोड़ा कंट्रोल में तो रखती रोग गर्मी या दमात जी आप सराप पीते आज तक नहीं बताएं तोहरो बेटी तो खून पीती है तू बताए का अच्छे नहीं बताओ वह कुण सी चीज से जब तुम रोज तो देख सकते हो पर तोड़ नहीं सकते मैं नहीं बताऊंगा बोलो ना प्लीज तेरा मूँ हलो सासू मा हाँ दमात जी आपके बेटी में तो दिमाग नाम का कोई चीजी नहीं है दमाजी आपे तो उनका हाथ मांगा था दिमाग के तो कोई बात नहीं करी थी तो दिमाग का फिरिज में रखा हुआ है पुझा पता है तुमको तुमसे शादी करके ना मुझे बहुत फाइदा हुआ अच्छा क्या फाइदा हुआ जो नर्ग में सजा मिलती है ना ओ तो मुझे यहां ही मिल गई ना सुनो जी आज मेरी तबियत कुछ खराब सी लग रही है अरे यार मैं तो सोच रहा था आज बाहर खाना खाने चलेंगे अरे मैं तो मजाग कर रही थी मैं भी मजाग कर रहा था उटके रोटी बना ले नहीं तो मुझे फोड़ दूगा चपेड़ूगा मुझे अभी बेटी क्यों मार रही हो बेचारे को कोई बेचारा नहीं है इन्हें फोन किया था मैंने और एक लड़की बोली जिस वेक्ति से आप संपर्क करना चाते हैं वह अभी बेस्ट है बता कौन है ओ लड़की बेवी मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ सच्ची बहुत प्यार करता हूँ तुमारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ मैंने तुमारे लिए डायमेंड रिंग भी लिया हूँ पता है दिखा अरे भाभी जी आप कल जब मंदिर गए थे मैंने सुना आप अपने पती को अगले जनम में वापस मांग रहे थे आप तो उनसे इत्ता लड़ते हो फिर भी अरे मैंने इस जनम में उनको इत्ता ठोक पीट के सुधा रहा है अब अपना तयार कियो वा रेडी मेट माल में किसी और चूड़ेल के लिए क्यो छोड़ू क्या जानू जब तुम देशी पीते हो तो पाड़ो कहते हो जब तुम बियर पीते हो तो डाली कहते हो फिर आप चूरेल क्यों क्योंकि आज स्प्राइट पिया है जानू सीधी बात नो बक्वास ममा मैं इतना बड़ा कब होंगा कि आप से बेना पूछे ही करी जा सको बेटा इतना बड़ा तो तेरा बाप भी नहीं हुआ है अगर कोई लड़की आपके मैसेज के रिपलाई न दे तो यह मस समझे कि वो कहीं घूमने गई है और मोबाइल घर पर रखके गई है हो सकता है बेचारी बारतन माज रही हो सादी करने के बाद और मोबाइल लेने के बाद एक ही अफसोस लगता है उकाची किसला कुछ दिन और रुख जाते तो अच्छा मोडल मिल जाता अच्छी ये चाननी है नमस हमारी बेटी हमारी मतलब मेरी है यही हम सोच रहे थे हम तो बहुत दिनों से शिकार पे गई नहीं तो यह बंदू किसने चला डाली यह मजाक था वह याईसी कौन सी चीज है जो सादी से पहले किसी की भी हो सकती है लेकिन सादी के बाद सिरफ पती की होती है पतनी की नहीं क्या है तर्टी है कि तुम्ने मुझमें ऐसा क्या देखा कुछ भी नहीं बस बच्पन शेश Łख थे के बड़े पंगेलू 오늘도 हां हाँ तो